कैसन बानी आप सभे, बहुत बहुत स्वागत बा आपके bol purabia bol में। और आज एक ऐसे खबर के साथ हम आयल बानी जो आपके सोचला पे मजबूर कर दे। जी हाँ, सही सोचनी आप, ई खबर थोड़ा हट के बा। दरअसल uttrakhand के देवभूमि भी कहल जाला, वहाँ के भीमताल जिला है एक, वहाँ एक गांव है ओखल कांडा। जी हाँ, वहीं से एक शोचनीय खबर ई आइल बा कि कुछ दिन पहले वहाँ दिल्ली और नोएडा से पांच लोग आयल रहन जिनके क्वारंटाइन कर गए रहल है। और उन लोगों ने जब खाने से साफ इनकार कर दिया, खाना खाने से इसलिए इनकार कर दिया कि क्वारंटाइन सेंटर में खाना बनाने वाली महिला एक दलित थी। जी सोचिए आप, वो दलित रहली है। वो सब ये कह रहे हैं कि भले भूख से मर जाएंगे पर दलितों के हाथ से खाने का एक निवाला नहीं खाएंगे। सोचिए कितनी बुरी बात है। सच में मित्रों, धिक्कार होता है ऐसी सोच पे। मैं इतनी छोटी सोच वालों से कहना चाहूंगा, अरे भाई कम से कम भारतीय राजनेताओं से तो सीख लिए होते। चुनाव के वक्त ही सही, पर खाना तो खाते हैं उनके घर। अब सबसे पहले हमें उनकी सोच को समझना होगा, आखिर ये नफरत क्यों करते हैं इतने दलित शब्द से, और ये अछूत शब्द कैसे भारतीय इतिहास में बहुत बड़ा निर्णायक साबित हुआ है और बार-बार इसका जिक्र शास्त्रों में भी और कहीं बहुत जब हम समाज में इकट्ठा होते हैं तो इसकी चर्चा होती है, लेकिन कोई अच्छे से नहीं हमें बता पाता आखिर इस शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। दरअसल आज मैं एक आपको अनोखी बात समझाने जा रहा हूं जिसे कई इतिहासकारों ने भी इसे सत्य माना है। दरअसल कहल जाला कि पहले जन मुस्लिम आक्रमणकारी जब देश में आए थे तो समाज में अछूत, चमार, हरिजन जैसे शब्द कहीं नहीं रहे, बस सबके शूद्र कहल जात रहे। कहल तो इहो जाला कि ई शूद्र क्षत्रिय और ब्राह्मण समाज के जैसन आदरणीय तब भी रहे, लेकिन इस समाज के लोगन पर बहुत जुल्म कैले, सिर्फ यही खातिर कि वो मुस्लिम बन जाए। उनसे जबरदस्ती चमड़े का कार्य, मरे हुए जानवरों की लाश उठवाना, गंदगी साफ करवाना जैसे काम करवाए गए। और इसी समाज को धीरे धीरे अछूत समझा जाने लगा। इनसे हिंदू समाज भी दूर होता चला गया और जब जुल्म इन पर बढ़ता गया तो इनमें से ज्यादा लोगों ने बुद्ध धर्म की शरण ले ली। इसी समाज को आज अनुसूचित जाति कहा जाने लगा और इस समय भारत में 20 करोड़ से ज्यादा आबादी दलित जाति की है। और दुख इस बात पर लगता है कि जिस देश के राष्ट्रपति खुद एक दलित समुदाय से ताल्लुक रखते हैं, उस देश में दलितों के साथ ऐसा अमानवीय व्यवहार इस समय हो रहा है, वो भी इस कोरोना काल में जब ये रोग जाति, अमीरी, गरीबी कुछ नहीं देख रहा। दरअसल गांव में चमार जाति या कहें दलित होना भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिस पर कोई कुछ नहीं कहता।
शिक्षित वर्ग भी इसके पाले में आ जाते हैं। ये मुद्दा शहर में तो नहीं खे, पर गांव में आज इस समाज के साथ एक अजीब ढंग के व्यवहार होत बा। दरअसल bol purabia bol के माध्यम से हम विनती करतानी हाथ जोड़ के आप सभी से कि समाज भी देश के अहम हिस्सा है। यो हमनी के मित्र, दोस्त, भाई, बंधु, बहुत अच्छा जिगरी दोस्त हो सके ना। और आज तो हम समझा देनी कि दलित समाज है का, और दलित समाज के ऐसन जो अत्याचार होता एके हमन के जल्द से जल्द खत्म करने के सोचे के चाहिए। और सबसे बड़ा मुद्दा बा कि ऐसी सोच को हमें जगह नहीं देनी चाहिए अपने जहन में, अपने दिल में, अपने दिमाग में। और अगली बार एक नए मुद्दों के साथ मैं फिर आऊंगा। तब तक के लिए दीजिए अपने दोस्त, अपने प्यारे बाबू दिव्यांश को इजाजत। और हाँ, घरे में रही, स्वस्थ रही, अच्छे से रही और देखत रही bol purabia bol। तब तक के लिए दी इजाजत, बहुत बहुत धन्यवाद।